दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृद्धा पेंशन योजना ऑनलाइन अप्लाई के बारे में। तो फ्रेंड अगर आप vridha pension online apply करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही आप वृद्धा पेंशन योजना का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से आपको कैसे कैसे क्या करना है और आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल से ही अपना वृद्धा पेंशन योजना का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको लैपटॉप के स्क्रीन पे दिखाता हूं कि किस तरह से आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों वृद्धा पेंशन ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर देना होगा और वहां पे आपको वृद्धा पेंशन लिख देना होगा, या आप पेंशन केवल लिख करके आप सर्च भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मैंने वृद्धा पेंशन यहाँ पे लिख दिया और वृद्धा पेंशन लिखने के बाद यहाँ पे मैं सर्च कर दे रहा हूँ। मैंने लिख दिया वृद्धा पेंशन यूपी। अगर आप जिस भी स्टेट से हैं उस स्टेट का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। और सबसे ऊपर ही देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है S S P Y U P dot G O V dot in. इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके सीधे आप, आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। और कभी-कभी फ्रेंड अगर ये प्रॉब्लम आता है तो बैक टू वेबसाइट पे आपको क्लिक कर देना होगा और ये एरर प्रॉब्लम हट जाएगा। और कभी-कभी नहीं हटता है तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा, कुछ देर के बाद फिर से ट्राई करना होगा। कभी-कभी ये एरर आ जाता है। पेंशन का जो पोर्टल है वो ओपन हो चुका है और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं होम, और यहाँ पे लिखा है वृद्धा पेंशन, निराश्रित महिला पेंशन, दिव्यांग एवं कुष्ठावस्था पेंशन।
प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
तो फ्रेंड हमें करना है वृद्धा पेंशन योजना का ऑनलाइन, तो इस पर मैं वृद्धा पेंशन पे क्लिक कर दे रहा हूँ। और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और अभी ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं वृद्धा पेंशन यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे लिख रहा है ऑनलाइन आवेदन करें, तो ऑनलाइन आवेदन करें पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे फॉर्म अब ओपन हो चुका है। आपको यहाँ पे पूरा बारी बारी से भरना होगा। और ऊपर लिख रहा है समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित वृद्धावस्था पेंशन हेतु आवेदन पत्र भरें। और उसके नीचे यहाँ पे जनपद, यहाँ पे आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसको सेलेक्ट कर लेना होगा। तो मेरा है कुशीनगर, कुशीनगर में यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे लिख रहा है कि आप निवासी नगरीय क्षेत्र के हैं या ग्रामीण क्षेत्र के, तो मैं हूँ ग्रामीण क्षेत्र, तो ग्रामीण क्षेत्र पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद तहसील, आपका जो भी तहसील है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक, जो भी आपका ब्लॉक है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड आपका जो भी ग्राम पंचायत है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे दिखाने के लिए कोई सा भी गांव यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं गांव विलेज आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आवेदक का नाम, नेम ऑफ एप्लीकेंट, तो आपके आधार कार्ड पे जो नाम यहाँ पे लिखा होगा सेम टू सेम आपको यहाँ पे इंग्लिश में नाम आपको लिख देना होगा। उसके बाद यहाँ पे लिंग, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल यहाँ पे आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे जन्म तिथि, आपका जो भी जन्म तिथि है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए किसी का डेट ऑफ बर्थ है एक एक उन्नीस सौ पैंतालीस।
तो मैं एक एक उन्नीस सौ पैंतालीस यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं फादर या हस्बैंड नेम, अगर किसी लेडीज का कर रहे हैं तो उसके हस्बैंड का नेम लिखिए, अगर किसी जेंट्स का कर रहे हैं तो उसके पिता का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे श्रेणी, अगर आप जनरल में आते हैं तो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, मतलब जो भी आते हैं आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे संपर्क सूत्र, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना होगा और उसके बाद फिर से दोबारा आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे कंफर्म डाल देना होगा और पूरा पता यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस, जैसे यहाँ पे विलेज हो गया, विलेज जो भी आपका होगा, उसके बाद पोस्ट डाल दीजिएगा, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आप डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पे बैंक का विवरण यहाँ पे डाल दीजिएगा। बैंक का नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका बैंक है, जैसे मान लीजिए मेरा है सेंट्रल बैंक, और उसके बाद यहाँ पे बैंक शाखा का नाम, यहाँ पे आप अपने बैंक जो भी ब्रांच होगा उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी सेंट्रल बैंक यहाँ पे रहेंगे वो सारे बैंक का लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है अभी, अभी ये ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग लिया, उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट ब्रांच का ऑप्शन आ चुका है। तो आपका जो भी ब्रांच होगा उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरा है इंदरपुर ब्रांच, तो इंदरपुर मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना होगा। उसके बाद आपको फिर से दोबारा अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे कंफर्म डाल देना होगा और एफएससी कोड यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इंदरपुर मैंने सेलेक्ट कर लिया, उसका जो एफएससी कोड यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है। उसके बाद फ्रेंड देख सकते हैं आय का विवरण। तो फ्रेंड आपका जो आय प्रमाण पत्र बना है उस पर एप्लीकेशन नंबर लिखा होता है, एप्लीकेशन नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना होगा और उसके नीचे सर्टिफिकेट नंबर लिखा होता है, प्रमाण पत्र संख्या, तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर डाल देना होगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको एक फोटो यहाँ पे अपलोड कर देना होगा, रंगीन फोटो। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है अपलोड जन्म तिथि या आयु प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर फ्रेंड आपको अपना आधार कार्ड अपलोड कर देना होगा, या तो आपका अगर मान लीजिए जन्म प्रमाण पत्र है तो आप जन्म प्रमाण पत्र को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड जो आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो 200 केबी के अंदर होना चाहिए, वो पीडीएफ में होना चाहिए और फोटो जो है वो जेपीईजी जेपीजी में 20 केबी के नीचे रहना चाहिए। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं डिक्लेरेशन चेक मार्क यहाँ पे लगा देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा भर के सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं सारी डिटेल भर के सबमिट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। लिखेगा वृद्धा पेंशन पंजीकरण फॉर्म सफलतापूर्वक भरा जा चुका है, आपका पंजीकरण संख्या इतना है। तो फ्रेंड इसको आपको कहीं पर नोट कर लेना होगा या स्क्रीनशॉट आपको ले लेना होगा। तो फ्रेंड मैं जल्दी से इसको यहाँ पे नोट कर ले रहा हूँ और नोट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कृपया आवेदन की स्थिति के लिए यहाँ पर क्लिक करके लॉगिन करें। तो फ्रेंड आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा।
अगर आप नहीं क्लिक करते हैं तो आपको बैक आ जाना होगा और बैक आने के बाद आवेदक लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना होगा। और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेलेक्ट पेंशन स्कीम, तो ओल्ड एज पेंशन है तो इस पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर आया था उसको यहाँ पे डाल देना होगा और जो आपने मोबाइल नंबर वहाँ पे डाला था उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे डाल करके और सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। और सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को वहां पे डाल देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा भर के लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना होगा। और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं हम लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं आपका पेंशन का स्कीम का नेम आ जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर, अप्लीकेंट का name, registered mobile number last का फोर डिजिट यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं आवेदन की स्थिति में यहाँ पे देख सकते हैं स्टेप वन कंप्लीट हो चुका है, स्टेप टू और स्टेप थर्ड यहाँ पे कंप्लीट नहीं है, तो हमें स्टेप टू पर क्लिक कर देना होगा। स्टेप टू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको बारी बारी सब कुछ यहाँ पे देख लेना होगा और आपका जो भी कुछ भी गलत रहेगा तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे, आप स्टेप टू कंप्लीट कर देंगे तो आप कुछ भी यहाँ पे चेंज वगैरह नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं बारी बारी सब कुछ देख ले रहा हूँ, कुछ भी गलत वगैरह नहीं है। और, और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं और चेक मार्क लगा करके और ये जो कैप्चा है कैप्चा भर करके और फाइनल सबमिट पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको ध्यान से देख लेना होगा। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ चेक कर लिया और यहाँ पे अकाउंट नंबर चेक करने के बाद फाइनल सबमिट पर मैंने क्लिक कर दिया और ओके पर मैं क्लिक कर दिया। और ओके पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है। उसके बाद फ्रेंड देख सकते हैं स्टेप टू कंप्लीट हो चुका है और स्टेप थर्ड पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो स्टेप थर्ड पे मैंने क्लिक कर दिया और स्टेप थर्ड पे क्लिक करने के बाद आपका व्यक्तिगत विवरण ऊपर यहाँ पे आ चुका है, इसको मैंने हाइड करके रखा है। और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिख रहा है आधार सत्यापन। उसके बाद यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा और यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना होगा। और लिंक यहाँ पे देख सकते हैं फीमेल मैं लेडीज का कर रहा हूँ तो फीमेल यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे जन्म तिथि आपको यहाँ पे डालना होगा। तो जन्म तिथि में फ्रेंड आपको मैं यहाँ पे भर के दिखा दे रहा हूँ कि किस तरह आपको डालना होगा। आपको पहले डेट और मंथ ईयर नहीं डालना है, पहले आपको ईयर डालना है, उसके बाद मंथ डालना है और उसके बाद डेट डालना है। उसके बाद यहाँ पे चेक मार्क लगा करके और जो कैप्चा है कैप्चा भर के क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे भर के आपको दिखा दे रहा हूँ कि किस तरह से भरना है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आधार कार्ड नंबर डाल दिया और जन्म तिथि में देख सकते हैं 1955 है, एक एक उन्नीस सौ पचपन का डेट ऑफ बर्थ है, तो 1955 मैंने लिख दिया, उसके बाद डैश दिया, उसके बाद जीरो वन फिर डैश जीरो वन, इसी तरह से आपको लिखना होगा तभी आपका आधार सत्यापन होगा। अगर आप वहां पे डैश नहीं देंगे, आप कुछ और लिखेंगे या डैश नहीं देंगे उन्नीस सौ पचपन जीरो एक जीरो एक लिख देंगे तभी आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं होगा। तो यहाँ पे इस तरह से लिख देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा डाल के क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं नीचे यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है और यहाँ पे नीचे लिख रहा है आधार ऑथेंटिकेशन सक्सीडेड और यहाँ पे लिख रहा है प्रोसीडेड फॉर फाइनल प्रिंट। तो इस पे मैं प्रोसीडेड फॉर फाइनल प्रिंट पे क्लिक कर दे रहा हूँ।
और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे थर्ड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे लिख रहा है प्रिंट एप्लीकेशन। प्रिंट एप्लीकेशन पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है और ओके पर मैं क्लिक कर दिया। और ओके पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से प्रिंट कर ले रहा हूँ जो भी रसीद है इसकी। ऊपर देख सकते हैं लिखा है कि प्रिंट एप्लीकेशन, तो प्रिंट एप्लीकेशन पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड इसको प्रिंट करके आपको निकाल लेना होगा और निकालने के बाद फ्रेंड आपको उसमें आ, अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी, बैंक पासबुक की फोटोकॉपी और आय प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी को लेकर के और आपको अपने ब्लॉक में ले जा करके जमा कर देना होगा। और जमा करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे तीन स्टेप में यहाँ पे जाएगा, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री। तो देख सकते हैं लेवल वन में फ्रेंड आपका जो पेंशन है वो ऑनलाइन आवेदन हुआ है और लेवल टू में देख सकते हैं जब बीडीओ एसडीएम के पास चला जाएगा तो बीडीओ एसडीएम साहब लोग वहां से फॉरवर्ड करेंगे डीडब्ल्यूओ ऑफिस, मतलब समाज कल्याण विभाग में। समाज कल्याण विभाग जब वहां से फॉरवर्ड करेगा उसके बाद आपका पेंशन आना स्टार्ट हो जाएगा।
तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया कि किस तरह से आप vridha pension योजना का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपको अप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिए, उसका रिप्लाई मैं जरूर करूंगा। तो फ्रेंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।